यातेयात की नीमों का पालन करने और इसके प्रती बाहन चालकों को जागरू करने का काम बिलासपुर जिला पुलिश ने सुरू कर दिया है जहां एक और पुलिस परशासन ने स्कूली चात्राओं को यातेयात की नीमों का पार्ट पड़ाया तो साथ ही स्कूली छात्राओं ने बहांचाकों को फूल और गुबारे बेंट कर पुलिस से डरने के वजाए खुद की सुरक्सा के लिए नीमों का पालन करने की अपील की है यात्यात के नीमों का पालन करने और इसके प्रती बहांचालकों को जागरुक करने का काम बिलास्पूर जिला पुलिस ने शुरू कर दिया है आपको बता दे कि बिलास्पुर में दो पहिया बाहनों पर चालकों के अलावा अन्य यात्री को भी हलमेंट पहना अनिवार्य कर दिया गया है गौर्टलबे की मंडी जिला के बाद अब ब्लास्पुर में दो पहिया बाहन चालक अन्य यात्री को हलमेट लगाना अनिवारे होगा जिसको लेकर भी स्कूली छात्रों ने बाहन चालकों को जागरू करने का काम किया है पुलिस अधिक्षक शाक्षी बर्मा ने कहा कि दूपईया बाहन पर सवार दोनों ही सवारियों के लिए हलमेट पहना अनिवारे है जिसके समंद में अभी बाहन चालकों को जागरू किया जा रहा है चाला रहे है तो थोड़ा लोगों को इसके बार में अवैर कर रहे है उसके बाद विल स्टार्टिपिंग स्ट्रेट आक्षिन चात्राओं को जागरू कर रहे हैड कॉंस्टेवल संजीब पुंडिर ने जहां यात्यत के नेमों के प्रती जागरू करने में स्कूली चात्राओं की एहं भूंका रहने की बाद कही तो तो आज इन बच्चों में भी बड़ी फूशी की बात है कि इनको मैंने कल एक ही बार डेमोस्येशन फूल में दिया और इन बच्चों ने आज ड्रैफिक कर्टोल यहां पे खुल दिया और जिन लोगों ने हैलिवेट लगाय थे उनको बच्चों ने फ्लार दिये और फूल हो रहा है ताकि बच्चे जब अपने परिवार वालों को भी यह सुझा सके कि हमें यह ट्रैफिक कुंस ज़ादा प्रियान मेरत में चीए पूल दिये ताकि और जाग रूख हो जाए और यात्यात की निलों का पालब करें और नशें से मुख रहें ताकि हमारी यहां जाग यूवा पेड़ी हमारी अच्छी है वक्त तो चले एक छुट से ब्रेक का यह मिलते हैं ब्रेक के बाद